आपको क्वेश्चन दिया गया है, ट्रिप्सिन एंजाइम है वो किस क्रिया में सहायक होता है? न्यूक्लिक अम्ल के पाचन में, प्रोटीन के पाचन में, वसा के पाचन में या कार्बोहाइड्रेट के पाचन में? तो वसा के पाचन में सहायक एंजाइम कौन सा होता है? लाइपेज एंजाइम। लाइपेज एंजाइम है वो वसा का पाचन करने में सहायक होता है। कार्बोहाइड्रेट के पाचन की बात करें तो इसमें amylase, amylase enzyme, maltase enzyme और सुक्रेज एंजाइम है, ये किसका पाचन करते हैं? कार्बोहाइड्रेट का पाचन करते हैं। तो ट्रिप्सिन एंजाइम है ये प्रोटीन का पाचन करने वाला एंजाइम है। ट्रिप्सिन के अलावा काइमोट्रिप्सिन है या पेप्सिन एंजाइम है, ये भी किसका पाचन करते हैं? प्रोटीन का पाचन करने वाले एंजाइम है। एल ए टी, ये तीन नाम आपको दिए हैं। एल से लाइपेज, लाइपेज, एमाइलेज और ट्रिप्सिन, ये तीनों एंजाइम है वो किससे स्रावित होते हैं? ट्रिप्सिन किससे स्रावित होते हैं? अग्नाशय ग्रंथि है उससे स्रावित होने वाले एंजाइम है। तो ट्रिप्सिन एंजाइम है ये प्रोटीन का पाचन करता है, जो किससे स्रावित होता है? आपकी अग्नाशय ग्रंथि के द्वारा स्रावित किया जाता है। अगला क्वेश्चन, चेचक के वायरस का नाम क्या है? तो चेचक कैसा रोग है? वायरस से होने वाला रोग है। तो चेचक या इसी को क्या बोलते हैं? बड़ी माता, बड़ी माता या स्मॉल पॉक्स, स्मॉल पॉक्स। और एक होती है छोटी माता, छोटी माता या इसी को क्या बोलते हैं? चिकन पॉक्स, चिकन पॉक्स। तो जो चेचक या बड़ी माता है ये किस वायरस के कारण होता है? वेरिओला वायरस के कारण, वेरिओला वायरस के कारण। और जो चेचक के टीके का आविष्कार किया गया था वो किसके द्वारा किया गया था? एडवर्ड जेनर के द्वारा। एडवर्ड जेनर ने चेचक के टीके का आविष्कार किया था। जो छोटी माता या इसी को क्या बोलते हैं? चिकन पॉक्स कहते हैं। तो ये किस वायरस के कारण होता है? वेरिसोला जोस्टर वायरस के कारण, वेरिसोला, वेरिसोला जोस्टर वायरस के कारण होता है। तो आपको पूछा गया चेचक के वायरस का नाम, तो वेरिओला वायरस इसका आंसर हो जाएगा। और वेरिसोला जोस्टर है ये किसका है? जो चिकन पॉक्स होता है या छोटी माता होती है उसका वायरस का नाम है। विब्रियो कोलेरी ये हैजा रोग होता है उसके जीवाणु का, यानी हैजा कैसा है? जीवाणु जनित रोग है। तो हैजा का जीवाणु है उसका क्या नाम है? विब्रियो कोलेरी। एंट अमीबा हिस्टोलिका ये प्रोटोजोआ जनित रोग होता है, पेचिस रोग होता है, उसका रोग कारक है प्रोटोजोआ जनित। तो आपको वायरस जनित नाम पूछा गया था, वेरिओला वायरस इसका आंसर होगा। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव किसे कहा जाता है? भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है वो गांगेय डॉल्फिन।
गांगेय डॉल्फिन को कहा जाता है। तो बी इसका आंसर होगा। ये आपको डायग्राम में गांगेय डॉल्फिन दिखाई दे रही है। यही क्या है? भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव है। ये गंगा नदी की पवित्रता का प्रतिनिधित्व करता है, क्योंकि ये केवल शुद्ध और जो मीठा जल होता है उसी में जीवित रहती है ये गांगेय डॉल्फिन। तो पर्यावरण और वन मंत्रालय उसके द्वारा 18 मई 18 मई 2010 को गोंगे गांगे जो डॉल्फिन है इसको राष्ट्रीय जलीय जीव के रूप में घोषित किया था। और जब ये गांगे डॉल्फिन सांस लेती है तो ये आवाज़ करती है, तो इसलिए इसको और किस नाम से जाना जाता है? सुसु नाम से भी जाना जाता है। सुसु, सुसु नाम से किसको जाना जाता है? गोंगे डॉल्फिन को जाना जाता है, क्योंकि ये जब सांस लेती है तो आवाज़ करती है, यानी शोर उत्पन्न करती है। ये भारत के जो गंभीर रूप से लुप्त प्राय प्रजाति है उसमें शामिल की गई है गोंगे डॉल्फिन को। मनुष्य के शरीर का तापमान है वो कितना होता है? तो मनुष्य के शरीर का तापमान है वो कितना होता है? सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। तो भी इसका आंसर होगा। अगर आपको फ़ारेनहाइट में पूछा जाए अट्ठानवे पॉइंट छः डिग्री फ़ारेनहाइट होता है, और केल्विन में पूछा जाए तो कितना होता है? दो सौ तिहत्तर है, इसमें सैंतीस डिग्री ऐड कर दो तो आपको तीन सौ दस केल्विन प्राप्त हो जाएगा। यही हमारे शरीर का तापमान होता है केल्विन में। और जो शरीर का तापमान मापने के लिए जिस यंत्र को काम में लिया जाता है उसको क्या बोलते हैं? थर्मामीटर। थर्मामीटर। तो मानव शरीर का टेम्परेचर मापने के लिए जिस थर्मामीटर को काम में लिया जाता है उसी को क्या कहते हैं? क्लिनिकल थर्मामीटर भी कहते हैं। और हमारे शरीर का औसत तापमान कितना होता है? सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। इसलिए थर्मामीटर पर पैंतीस डिग्री से लेकर बयालीस डिग्री तक अंक लिखे हुए होते हैं। और जो थर्मामीटर की कांच की बनी हुई नली होती है और इसमें ये गुंडीनुमा आपको संरचना दिखाई दे रही है, इसमें क्या भरा रहता है? पारा भरा रहता है, पारा या मरकरी या एच जी भरा हुआ होता है। जब शरीर का टेम्परेचर इंक्रीज होता है तो ये पारा है वो फैलने लगता है, तो ये भी आपको ध्यान में रखनी है। निम्न में से कौन सी हरित गृह प्रभाव गैस नहीं है? तो हरित गृह प्रभाव गैसें हैं यानी ग्रीन हाउस इफेक्ट गैसें कौन सी होती हैं? आप इनको कैसे याद रखेंगे? ओ मीना काजल लगाती है, काजल लगाती है। ओ से ozone, methane, nitrous oxide, nitrous oxide. का से एक तो हो गई कार्बन डाइऑक्साइड, एक हो गई क्लोरोफ्लोरोकार्बन सीएफसी गैस, और जल से जलवाष्प।
तो ये मुख्य ग्रीन हाउस गैसें हैं। ये जो जलवाष्प है ये वायुमंडल में स्वयं से ही उपस्थित होती है और सबसे ज़्यादा योगदान पूछा जाए कौन सी गैस का होता है तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस है, इसका सबसे ज़्यादा योगदान होता है। जब ये गैसें इनका टेम्परेचर जब इंक्रीज होने लगता है तो उसी को क्या बोलते हैं, यानी वायुमंडल में इनका टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हो जाता है, उसी को ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। तो आपको पूछा गया कौन सा हरित गृह प्रभाव गैस नहीं है, तो इनमें से मीथेन है, कार्बन डाइऑक्साइड भी है, ओजोन भी है और नाइट्रोजन है, ये ग्रीन हाउस गैस नहीं है। तो डी इसका आंसर हो जाएगा। हीमोग्लोबिन में प्रोटीन नामक तत्व कौन सा होता है? हीमोग्लोबिन जो रक्त में पाया जाता है उसमें प्रोटीन कौन सी है? तो हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन, हीम का मतलब क्या होता है? रक्त, और ग्लोबिन ये क्या है? प्रोटीन पाई जाती है। तो प्रोटीन कौन सी हो गई? ग्लोबिन प्रोटीन। हीमोग्लोबिन में प्रोटीन, ग्लोबिन प्रोटीन पाई जाती है और जो हीमोग्लोबिन प्रोटीन है ये एक संयुक्त प्रोटीन होती है। हीमोग्लोबिन में कौन सी धातु पाई जाती है पूछा जाए तो आयरन धातु, एफ ई धातु पाई जाती है। और अगर हीमोग्लोबिन की कमी हो जाए हमारे रक्त में तो उसे कौन सा रोग होता है? एनीमिया रोग होता है। आरबीसी में जो उपस्थित हीमोग्लोबिन होता है वो फेफड़ों से जो ऑक्सीजन है वो विभिन्न ऊतकों तक पहुंचाने का कार्य किया जाता है, किसके द्वारा? हीमोग्लोबिन के द्वारा। वह कौन सा विटामिन है जो ना तो जल में घुलता है और ना ही वसा में घुलता है? विटामिन है वो दो तरह के होते हैं, एक जल में घुलनशील और दूसरे वसा में घुलनशील। तो जल में घुलनशील विटामिन कौन से हैं? विटामिन बी कॉम्प्लेक्स, यानी इसमें B one, B two, B बारह सारे आ जाएंगे, और विटामिन सी है, ये दोनों किस में घुलनशील है? जल में घुलनशील विटामिन है। और दूसरे होते हैं फैट यानी वसा में घुलनशील विटामिन, तो विटामिन ए, डी, ई और के, तो ये वसा में घुलनशील विटामिन है। लेकिन विटामिन एच होता है ये ना तो जल में घुलता है और ना ही वसा में घुलनशील विटामिन है, तो विटामिन एच इसका आंसर हो जाएगा। इसका अगर आपको रासायनिक नाम पूछा जाए तो इसका रासायनिक नाम क्या होता है? बायोटीन। बायोटीन विटामिन एच का रासायनिक नाम है। विटामिन की खोज की बात करें तो खोज किसने की थी? फंक ने। फंक नामक वैज्ञानिक थे, उसके द्वारा विटामिन की खोज की गई थी। निम्न में से कौन सा प्रोटीन है वो नाखूनों में पाया जाता है? केरोटिन एक प्रोटीन ऐसा है जो प्राकृतिक रूप से मानव त्वचा है, नाखून है और बालों में पाया जाता है। तो कौन सा प्रोटीन है नाखूनों में? केरोटिन प्रोटीन पाया जाता है, तो बी इसका आंसर होगा। अंतरिक्ष यात्री को आकाश है वो कैसा दिखाई देता है? अंतरिक्ष यात्री है उसको आकाश कैसा दिखाई देगा? श्वेत, गहरा नीला, हल्का नीला या काला?
तो अंतरिक्ष यात्री है, जब चंद्रमा के तल पर खड़े होकर देखता है तो वहां से आकाश उसको कैसा दिखाई देता है? काला दिखाई देता है। तो डी इसका आंसर होगा। काला क्यों दिखाई देता है? क्योंकि चंद्रमा पर वायुमंडल नहीं है, तो वायुमंडल उपस्थित नहीं होने के कारण उसमें प्रकाश का प्रकिरण नहीं होता वहां पर, इसलिए आकाश है वो काला दिखाई देता है। हमें आकाश पृथ्वी से देख रहे हैं तो पृथ्वी पर वायुमंडल प्रेजेंट है, इसलिए पृथ्वी से जब आकाश को हम देखते हैं तो वो नीला दिखाई देता है प्रकाश के प्रकिरण के कारण। अगर पृथ्वी पर भी वायुमंडल एब्सेंट हो, वायुमंडल नहीं पाई जाए, तब हम भी पृथ्वी से अगर आकाश को देखें तो हमें भी काला दिखाई देगा। तो वायुमंडल के एब्सेंट के कारण आकाश है वो अंतरिक्ष यात्रियों को कैसा दिखाई देता है? काला दिखाई देता है। तो डी इसका आंसर है। विद्युत बल्ब में कौन सी गैस भरी जाती है? विद्युत बल्ब होता है उसका फिलामेंट किससे बना होता है? जो ये आपको फिलामेंट दिखाई दे रहा है, यानी स्प्रिंग सी दिखाई दे रही है, इसी को क्या बोलते हैं? फिलामेंट बोलते हैं। और ये किसका बना होता है? टंगस्टन धातु का। टंगस्टन धातु का बना होता है, क्योंकि इसका जो गलनांक होता है वो काफ़ी उच्च होता है, लगभग कितना होता है? चौंतीस सौ डिग्री सेल्सियस होता है। तो ये किसका बना होता है? टंगस्टन धातु का बना होता है। तो जो बल्ब होता है उसमें जो टंगस्टन धातु का फिलामेंट होता है उसके ऑक्सीकरण को रोकने के लिए इसमें नाइट्रोजन या ऑर्गन जो निष्क्रिय गैसें होती हैं वो भरी रहती हैं। ये आपको दिखाई दे रहा है इनर्ट गैसें, यानी जो निष्क्रिय गैस है वो यहाँ पर बल्ब में भरी रहती है। तो आपको ऑप्शन में कौन सा दे रखा है? नाइट्रोजन दे रखा है। तो यही इसका आंसर होगा। नाइट्रोजन के अलावा ऑर्गन भी आंसर ऑप्शन में मिल सकता है।